हेलो गाइज मैं हूँ अरुन और अभी रात के बारा बच के पांच हो रहे हैं तब फिर इतनी रात को मैं वीडियो बना रहा हूं क्या कर सकते हैं और कि तो जी नहीं आई थी मुझे चलो वीडियो बनाते हैं मेरा बोड रिसल्ट आने वाला था इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाई आएंगी तो फिर आज मेरे पास को आईडिया नहीं था तो फिर मैं सोचा कि चलो सॉकेट प्रोग्रामिंग के बारे में भी आपको बता तो फिर एक हम लोग पोर्ट सेलेक्ट करते हैं और एक सर्वर होस्ट करते हैं हम लोग उसको मेसेज कर सकते हैं उसके साथ बात कर सकते हैं तो कैसे करेंगे मैं बटाता हूँ तो अब जो भी आपका एडी उसका पाई चाम विजुल इस्टुडियो और यह ओपन हो रहा है और अब जो है एक इन-bilt module होता है तो फिर इसको कैसे करते हैं मैं आज आपको बताता हूँ तो फिर अभी जो है मेरा इंटरनेट connected तो है लेकिन मैं इसको लोकल होस्ट पे चलाऊंगा क्योंकि लोकल होस्ट पे इसले कि मैं दो टर्मिनल बनाने जा रहा हूं तो फिर बात क कि अपना server.py में पूरा का पूरा सिस्टम की कैसे यह server create होगा तो विशे से फिर आपनों क्या करेंगे इससे फ़ले तो हम लोग इंपोर्ट करनेंगे socket को यह अब जो है मेरा जो socket है socket is equal to socket.socket तो फिर यह हमारी socket class को हमने activate initialize कर दिया है socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket.socket तो थो फिर आप यह हम लोग लिसंद करेंगे जो भी connection इसके बात हम लोग चाहिए चाहिए हुआ Japanese किसे आ रहा है जिसे कि c,addr address is equal to server.assoc.accept अभी जो है जो भी connection इससे connect होगा उसके accept कर लेगा इसके साथ ही अब प्रिंट करेगा okay we got connection from मेरा address जो भी मुझे से connect होगा उसका address का है तो फिर मुझे address भी मिल चुका है अब इसमें क्या करेंगे कि मेरा वीडियो रिपाट होगा है तो फिर इसके बाद क्या करेंगे कि अब जो c है हमारा c जो है पूरा data है तो फिर हम लोग से से पहले से एक सेंट करेंगे c.send करेंगे अब यह हमेशा बाइट कोड में लेता है थैंक्स पॉर कनेक्टिंग यह हो गया अब इसके बाद हम लोग को क्या करना है कि इसके बाद हम लोग को डेटा लेना है तो फिर डेटा इस अब इसके बीच में बफर साइज देना है तो वे 9600 में दे देता हूं बफर साइज और अब यह है प्रेंट डेटा अब हमारा डेटा जो है बाइट पोड में आएगा डॉट अब लोग इसको डिकोड करेंगे इक इसमें यूनिकोर ट्रांसर फॉर्माइट यूट यूट इसके बीचर देना का मैंने तो गलती से मैंने स्क्रिंग दे गया अब यह बाइंट कर देगा देखिए यह लोकल बना दिया है अब यह वेट कर रहा है मेरे मैसेज का तो यह मैं आपको दिखाता हूं दूसरा हम बनाएंगे क्लाइंट डॉट पाई इसके पढ़र इंपूट करेंगे हम लोग socket को यहहां पर भी नहीं में. इसके परेले इंपूट करेंगे हम लोग क्योंड़्म इंपूट लेगे हम लोगूट करेगा यह फंक्चन करेगा देटा को सेंड करें दासे से फेले तो connect करें का socket.socket sock is equal to तो फिर sock.send करना है मुझे तो फिर sock.connect कहले करें हम लोग किसे कनेक करेंगे local host से 1 to 7.0.0.1 और हमारे जो हमेशा की तरह हम लोग करना है इसमें double bracket और फिर से पहले तो मेसेज मिल रहा है हम लोग उसको print करेंगे है ना तो फिर हम लोग क्या करेंगे कि तो फिर यहां पर तो मैंने बना दिया है और इसका port क्या है 5000 मैंने दिया था कि 3000 तो फिर यहां पर जो है मैं connect हो जुका हूँ अब इसमें soft.accept soft.accept नहीं soft.receive जो भी data आ रहा है उसको हम लोग सेंट करता है तो यहां पर जो है प्रिंट कर देंगे अब यहां पर जो हम लोग को एक थोड़ा सा वो ले लेंगे parameter जिसको कहते है message message should be string मैंने डाल दिया string रहेगा हमेशा यह अब जो है यह soft.send क्या send करना है message dot encode अपने लोग यहां इसको encode करेंगे utf-kit में जिसके में वज़र चीए white code में जास करता है और फिक प्रेंट इंपट लेना है while true data is equal to input enter the message here अब यहां पर जो है message डालने को कहेगा और फिर हम लोग सेंड डेटा इसमें डेटा सेंड करना है हम लोग को message में ते फिर मेरा message में क्या आएगा data बस हमारा यह भूड हो गया अज तो आपने में टर्मिनल को लांच कर दूंगा हमें दो टर्मिनल की ज़रुक पढ़ने वाली है तो फिर मैं आप से प्लस कर सकता हूं और मुझे एक और टर्मिनल मिल जाएगा यह पता नहीं क्या हो रहा है बहुत चीज़े खुली है रैम भी बहुत ज़्याता ले रहा होगा तो फिर मैं चीज़े बंद कर जाएँ इससे मेरा computer तो आसा free हो जाए अब हम लोग जाएँ से पहले तो यहां पर ऐसे स्प्लिट कर देंगे और मुझे दो टर्मिनल्स मिल चुए पहले में लोग सर्वर डॉट पहले चलाएंगे इसके बाद इसमें चलाएँ हम लोग क्लाइंट डॉट पाई अब यहां पर जो है पता नहीं यह connect कर पाएगे निए ओ हाँ हाँ है लो देर आप फॉर स्लीक क्लोज बाई रिसीव एक लेस्ट वन आर्गिमेंट ओ हां चॉरी इसको तो रिसीव करना था तो फिर इसको बफर साइज देना था तो फिर 9600 बस एक आपाट ट्राइ करते हैं दो कि दो चुर्स में तो इससा सब टोट पाई है और यहां पर हमरा क्लाइंट पाई आप देकिए यहां पर मैंने भूणगा है लो देर यह मैं लोग कर सकते हैं किसमें यूट्य उफ aid में डिकोड अगर हम लोग कर दें तो फिर मुझे पूरा को पूरा स्ट्रिंग बचाएगा अब इस से से मेसेज आएगा फिर उसे मेसेज जाएगा इसे कहते हम लोग सब्सक्राइब करेंगे अगर मैं अगर क्लियर कर देंगे और इसके बात हम लोग सर्वर चला देंगे इससे सर्वर क्रियेट हो जाएगा और यहां पर हम लोग क्लाइंट चलाएंगे आप देखिए कमाल अगल मैं लिकूँ है लोग टेयर आई अगर में लिको थैंक्स फॉर्ट यह दिखा रहा है वन टो सब्सक्राइब अपने पीसी के आई-पी एड्रेस आपको कैसे पता रगाना है कि आई-पी कॉन सिक्क करना है और दूसरे कम्पीटर में वही आई-पी एड्रेस डालना है और से मॉट्सपॉट पर उसको कनेक्ट कर देना इससाद आपको कुछ नहीं करना तो फिर उमीद आपको वीडियो अच्छी लगी अगर आपको समझ आया है तिर क्या कर रहे हो लाइक कर दो सब्सक्राइब कर दो और इस व